इस बार radha ashtami में हमने बनाया है dahi arbi, जो राधा जी का बहुत ही प्रिय व्यंजन है और ये अभी गणेश चतुर्थी भी चल रही है, तो मैंने कहा चलिए दोनों को इसी का भोग लगाते हैं। तो dahi arbi मैंने बनाया है और इसे बनाने के लिए हमने ले ली है अरबी। ये घुइयाँ, हमारे यहाँ घुइयाँ भी बोलते हैं, अरबी भी बोलते हैं, और इसे हमने ले लिया है। तो ये देखिए इस तरह से दिखती है, ये बड़ी गांठ भी रहती है, कोई पतली गांठ भी रहती है। और कभी भी घुइयाँ को या तो बॉईल करके बनाना चाहिए या तो हाथों में तेल लगा ले, अगर कच्चा बना रहे हैं ना तो हाथों में तेल ज़रूर लगा लेना चाहिए, नहीं तो वो खुजली होने लगती है हाथों में। तो इस तरह से पहले हम इसे छील लेते हैं अच्छे से, इसे इसका ऊपर का छिलका रहता है उसे पूरी तरह से निकाल देना है। और ये देखिए मैंने भी हाथों में तेल लगाया हुआ है और इसके बाद इसे हम छील कर सारी घुइयाँ को रख लेते हैं। और इसके हमें ना पतले पतले पीस करना है, बहुत ज़्यादा मोटे पीस नहीं करना है, पतले पतले पीसेस में हमें कर लेना है। तो एक बार फिर से मैंने हाथों में तेल लगा लिया है, क्योंकि ना मैंने थोड़ा कम तेल लगाया रहा होगा तो इसमें मुझे हाथों में खुजली होने लगी थी। तो इस तरह से देखिए इतने पतले पतले हमें इसके पीसेस कट करना है। कुछ लोग इसे उबाल कर भी बनाते हैं, लेकिन मैंने सोचा आज मैं इसे कच्चा ही बनाऊं। कच्चे में भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो मैंने इसे ना थोड़ा सा फ्राई किया है, तो मैं तेल डाल तेल में डालते हुए नहीं दिखा पाई हूँ। तो तेल अच्छे से गर्म होने के बाद हमने इसमें डाल दिया है पीसेस में की हुई अरबी, और इसे अच्छे से हमें फ्राई करना है ताकि इसमें थोड़ा सा ना कलर आ जाए, हल्का सा पिंकिश कलर। तो देखिए यहाँ हल्का हल्का भुनते जा रहा है, थोड़ा सा मैं इसे और भूनूंगी, थोड़ा सा और अच्छा सा कलर आ जाना चाहिए। और ना इसी तरह से फ्राई करते हुए जो हमारी अरबी है वो पक भी जाती है। तो पकना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बाद में हम नहीं पका पाएंगे, इसलिए अभी हम इसे फ्राई करते हुए पका लेंगे। अच्छे से फ्राई हो गई थी तो मैंने क्या किया है, इसे निकाल लिया है एक प्लेट में। और इसी पैन में ले लेते हैं हम कम तेल, मैंने ज़्यादा तेल था उसे थोड़ा सा कम कर लिया है। और इसी तरह से गरम तेल में हम डाल देते हैं आधा चम्मच जीरा, थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक चम्मच ग्रेटेड अदरक मैंने डाल दिया है और अच्छे से भून लेते हैं इसे। इसका कच्चापन ख़त्म हो जाना चाहिए। अब मैंने इसमें डाल दिया है मसाले, तो एक से डेढ़ चम्मच हमने इसमें धनिया पाउडर डाला है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालकर थोड़ा सा भूनेंगे। और अगर आपको लगता है कि जल सकता है मसाला तो मसाला गीला करके डाल दें या मसाला डालने के बाद तुरंत पानी डाल दें ताकि मसाला जले ना। अब मैंने इसमें डाल दिया है टमाटर का पेस्ट, दो से तीन टमाटर के पेस्ट मैंने बना लिए थे। और ये टमाटर के पेस्ट डालने के बाद मैंने थोड़ा सा नमक डाला है, मतलब स्वाद अनुसार नमक डालना है और अच्छे से मिक्स करना है। और थोड़ा देर इसे ढककर पकाएंगे, बीच-बीच में चलाते रहेंगे। ढककर पकाना मतलब एकदम छोड़ना नहीं है, बीच-बीच में चलाते रहना है, इससे मसाला जलता नहीं है। और ये मसाला ना एकदम अच्छे से भुन गया है, बहुत अच्छे से तेल छोड़ दिया है मसाले ने। और इसी तरह का मसाला हो जाना चाहिए, इससे सब्जी में बहुत अच्छा कलर आता है। अब मैंने यहाँ फेंटा हुआ दही डाला है, आधा कप के करीब दही है ये। तो दही ना बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं रहना चाहिए, थोड़ा सा खट्टा रहना चाहिए, फ्रेश दही डालना है, फेंट कर डालना है, इससे गुठलियाँ नहीं बनती। और मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया था जब हम इसमें दही डाल रहे थे।
अब इसे कंटिन्यू चलाते हुए गैस की फ्लेम को ऑन कर देना है और हाई फ्लेम पर इसे कर चलाते हुए इसे पका लेना है। और इसके जब तक इसमें उबाल ना आ जाए तब तक इसे हम चलाते रहेंगे, छोड़ना नहीं है, नहीं तो दही फट जाएगा। अच्छे से बॉयल आ गया है दही में, मसाले में। तो अब क्या करेंगे, इसमें हम डाल देते हैं जो हमारी अरबी है जिसे हमने फ्राई करके रखा था, उसे डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर देते हैं। बहुत ही सुंदर इसमें कलर आया है, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनी थी। अब मैंने इसमें थोड़ा सा चाट मसाला डाला है, आधा चम्मच के करीब, और इसके बाद हम डाल देते हैं एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। क्योंकि ये हमने बिना लहसुन प्याज की बनाई है, radha ashtami के दिन राधा जी को हम भोग लगाएंगे और हमारे गणेशा, लड्डू गोपाल सबको हम इसी से भोग लगाएंगे। थोड़ा सा मैंने इसमें ना पानी डाला है ताकि इसके अंदर मसाले अच्छे से चले जाएं हमारी अरबी के अंदर। अब थोड़ा देर इसे ढक देते हैं, तीन से चार मिनट इसे हम ढकते हुए पकाएंगे। बहुत ही टेस्टी और एकदम सुंदर सा इसमें कलर आया है। तो सब्ज़ी यहाँ तैयार हो गई है। इसी तरह से आप भी अपने घर में बना सकते हैं। radha ashtami नहीं, आप जब बनाना चाहें तब बना सकते हैं। और फ्रेश हरा धनिया इसे डालकर हम फिनिश करेंगे। तो आप भी अपने घर में ज़रूर बनाइए और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिल सके। तो एंजॉय कीजिए dahi arbi. मिलते हैं अगली वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ में।